हेई गाईज वेलकम बैक टो मैं चैनल मैं हो सुनीता और आप देख रहें को अरकी क्लैन तो दोस्तों उमीद करते हो आप सब अच्छे हैं बड़े मज़े में बहुत अच्छे सपना ख्याल रख रहे हैं तो दोस्तों आज हम बनाने वाले वाटर कैंडल्स तो यह जो कैंडल है बहुत ही ट्रैडिशनल तरीका है कैंडल बनाने का दिया बनाने का बट आज इसको हम तुला से एक modern टच देंगे और ज़रूरी नहीं है कि हमारे पास में हमीशा वैक्स होना चाहिए कैंडल बनाने के लिए अगर आपके पास में वैक्स नहीं है और आप अपने घर को ए जेले भी ना किसी टाइम वेस्ट करें वीडियो को स्टाट करते हैं तो दोस्तों वाटर कैंडल बिनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए रहेगा कांच का ग्लास तो आपके पास में कोई भी ग्लास अवेलेबल है वो चलेगा इस तरह से टॉल भी चलेंगे एन यह राउंड शेप वाले भी चलेंगे तो मैं आज यह राउंड शेप वाला यूज करेंगे उसके बाद में मैं बॉटम के लिए कुछ पैबल्स भी यूज करने वाली हूँ तो यह मेरे पास में कुछ मार्बल्स है उसके बास से यह कॉंक्रीट वाले पैबल्स में चाहिए रहेंगे बहुत इजीली अवेले मिलेगा यह जो कॉंक्रीट वाले आप देख रहे हैं मैंने अपने गार्डेन में सूठाया हुआ है एंड यह मिल जाते हैं आराम से कुछ टेंशन नहीं कि नहीं मेलेगा मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगी दैन में यह कुछ तो आप थोड़ा सा चीपर रेट वाला लीजेगा ऐसे नहीं कि सफोला यह संड्रॉब यूज़ कर ले अधरवाइस वह वेस्टेज ओफ मनी हो जाएगा एन हमें चाहिएगा एसेंशन और तब कोई भी पसंद का कोई भी फ्लेवर का पसेंशन और यूज़ कर सकते दैन हम जिसका मैं बॉटम कट करके वाटर केंडल में यूज़ करने वाले इस तरह से छोटे वाले भी है तो जितना छोटा रहेगा उतना अच्छा रहेगा तो चले हम इने कट कर लेते हैं तो दोस्तों हमारा यहां पे यह बॉटल कट हो चुका है अब हम क्या करेंगे सेंटर में हमें से होल करना है त्विका में इस के अंदर में से आम इसे हमारा जो ठ्रेड है इंसर्ट करने वाले है लास्ट फिनिश आप इसे दे दीजिए इसके बाद से मैं क्या करूंगी यहां पर में पास यह स्क्रीव डार्वर है जिससे मैं तुर्वा सा गरम किया हुआ है मैं एकदम अच्छे से गरम कर लीजिए एन एकदम अराम-अराम से इसे वोल कीजिए ध्यान रखेगा कि आपको जाली हो चुक है तो चलिए हम फटाफट इसमें यह विक को इंसर्ट कर देख यहां पर मैं कैंडल में यूज होने वाले विक को यूज कर रही हूं तो आप जो पूजा में यूज करते ना रूए वाले कॉटन वाले वह मत यूज कीजिए तो बहुत सॉफ्ट होते एन से मैं इन पेबल्स को ये स्पून की मदद से डाल दूगी and आप mix and match कर लेजिए आपको जो bottom में रखना है marble रखना है आपके पस में जो भी available है आप उसको अराम अराम से layer layer में डालते जाहिए तो चोईस बिल्कुल आपकी है तो मैं ये पहले वाले glass को एक ocean feel देना चाती थी तो इसमें मैं ये shells को use कर रही हूँ तो मेरे पास है तो मैं इने use कर रही हूँ अगर आपके पास में नहीं है तो भी कोई problem नहीं है तो मेरे पास में ये old succulent plant है जो artificial है जो मैं पस काफी time से पढ़ा हुआ था तो मैं उसे भी इसमें use कर दी हूँ तो जब इसमें जब हम पानी डालेंगे तो एक अच्छा सा ocean वाला feel आएगा तो ये अच्छा लगेगा तो आप देख सकते हैं ये कैसा लग रहा है इस तरह से तक कि सेटल हो रहा है हम दूसरे glass भी decorate कर ले तो सेम हमें उसी तरह से करना है पहले हम पेबल्स जालेंगे उसके बाद से हम इसके पर में flowers या किसी भी शीज से पेबल्स जालने का रीजन यह है कि अगर हम डिरेक्टली कोई भी flower डालेंगे तो वह float हो जाएगा और हमें flower को float नहीं करवाना है हमें इसमें होड कर्वाना है तो थोड़ा से पेबल डालेंगे तो अच्छा सा होल अजयेगा ए अच्छा से लुग यह से लुग बी डाएंगा तो मेरे पास में यह बहुत प्राना सा और किड अचुछ है धाला जेंगेगा और अगर आपको लगेगेगी थोड़ा सा अर्टी में भी तो आपके पास में कोई स्पून हो या कोई पैंसल या कुछ भी हो उससे आप इसे सेटल कर ले अच्छे से इसके अंदर में पैबल में इसको इंसर्ट कर दे ताकि जब आम इसमें वाटर डाले तो यह फ्लोट ना हो एंड मैं थोड़ा से इसके उपर में भी पैबल डालने तो दोस्तों हमारे यह सेकंड वाले ग्लास और में बहुत अच्छा आ रहा है यह वीडियो में इसका जो ब्यूटी है वो जस्टिफाइन नहीं हो रहा है मैं सीरिसली बता रहे हूं अब जब आप इसे बनाएंगे तब आपके बता चले है यह कितना ब्यूतिफुल लगता पानी डालने के बाद यह और बहुत अब सुन्दर लगता है तो चले यह मैं तीसरे वाले ग्लास को भी डेकुरेट कर लेती हूं तो मेरे पास में कुछ पुराने चैरी ब्लॉसम फ्लावर्स पढ़े हैं तो मैं उससे भी यूज कर रहे हूं विकि मैं आपको मैक्स तूमै आपको आप्शन देना चाहती हूं तो इसके अपर में यह गर्डन वाले पैबल्स यूज कर रहे हूं मेरे पास जो मार्बल से वो खतम हो गए तो हमें यह यूज कर रहे हूं अब यह जो और फ्लावर से छोटे-छोटे हैं तो अच्छे से यह सेट हो जाएंगे तो इसके दो-तीन में पास कलर्स अवैलेबल एक लाइट पिंक है और यह परपल है तो इसे में यूज कर ले रहे हूं तो आपके पास में अगर कोई और भी फ्लावर से अपको नहीं यूज कर सकते हैं ऐसा कुछ नहीं है कि मैं जो यूज करी हूं वही आपको यूज करना है अपना जाए एक अच्छा सा लुक आ जाए तो चेले उसी तरीके से हम इसे भी सेटल कर देते हैं स्पून की मदद से मैं इन सब को अच्छे से पेबल्स के अंदर में डाल देती हूं ताकि एकदम ली पर्मेनन टाइप सा हो जाए एन जब मैं पानी डालो तो यह फ्लावर स्फ्ल कर देते हूं तो आप जितना ओएल डालोगे उतनी देर तक यह बर्न होएगा बट डिपेंड करता है कि आपके जो ग्लास है वो कितना बड़ा है तो मैं आपको बताती हूं मैंने कितना ओएल इसमें डाला है आप इसको डालने कि पर आपको थोड़ी देर तक कि लिए है और आप देखें मैंने इतने अच्छे से इसको प्रेस करकर के डाल दिया तो मेरा फ्लावर भी फ्लोट नहीं हो रहा है तो यहां पर मैं बताती हूं कि आप देख सकते कि मेरा जो ऑईल है सेटल होने के बाद में इतना जम गया है तो आराम से यह एक से तीन घंटे तो मे कोई टेंशन नहीं है उसके बाद से जो मैंने थ्रेड एंसर्ट करके रखा था उसको मैं इसमें तुछा सा ओईल में डिप करती हूं देन हमें उल्टा करके इस ओईल के उपर मैं इसे हमें रख देना है और इसे हम बॉन करेंगे बिल्कुल सेफ है कोई प्रॉब्लम नहीं है यह मैंने करके देख लिए उसके बाद से मैं आपको यह बता रही हूं इसमें कोई टेंशन नहीं है उसरे वाले पे भी हम इसी तरीके से इस ग्लास के जो बॉटल का जो हमने कट करके यूज किया था उसको हम इसमें डिप कर देंगे तो आप देख सकते हैं कितना इजी ह ना इसमें बनाना के इसमें प्लिमिटेड चीजे से और चाहिए पास में जो घर में जो चीज आवैलेबल थी उसी से मने कैंडल बना दिया तो मैं आपको तुरा सा रोटेट करके बताते हूं इसके लुक कैसा आ रहा है तो आप देख सकते हो गाईज तो चलिए दोस्तों मैं ये वाटर कैंडल को बर्न करके बताते हूं और इसे बर्न करते ही मेरे घर पे जो खुश्बू फैली है बहुत फी ब्यूरिफूल खुश्बू बहुत सुंदर खुश्बू और पूरा घर खुश्बू से भर गया है ये ब्यूरिफूल भी लगता है तो आप इसे जरूर ट्राइब कीजिए बिल्कुल रूनीक और बहुत ब्यूरिफूल लगता है और बिल्कुल सस्ता भी है और सबसे इंपोर्टन है बिल्कुल सेफ है तो इसे जरूर ट्राइब कीजिए अगर आपको मेरा ये वीडियो प झाल